उम्ब इंडियन्स के साथ मैच में अर्शदीप सिंग की कमाल की केंद बार्जी देखने को मिले लेकिन इस बीच आपको ये भी बता देगी शनिवार राज हुए मैच में उदोंने लाखों का नुकसान कर दिया जी हाँ वो भी छोटा मोटा नहीं वो लाखों का जो नुकसान है वो एक शांदार SUV की कीमत के बराबर है जिसे लेकर सोशल मीडिया पर भी अब चर्चा लगातार जारी है तो आखिर कितने लाखों के नुकसान का भागेदार अरशदीप ने IPL को बना दिया है बस आपको चंद मिन्टों में पता चल जाएका लेकिन उससे पहले बहुत बहुत स्वागर है आप सभी का स्पोर्ट्स निस पर और मैं हूँ आपके साथ में धुरूब अधरी दरसल ये तब हुआ जब मुंबई इंडियन्स को आखरी ओवर में जीतने के लिए 16 रनों की जरूरत थी और तब पंजाब किंस के कप्तान सैम करन ने गेंद अरशदीप के हाथों थमा दी थी जिस दोरान खिलाडी की पहली गेंद पर टीम डेविड ने एक रन लिया पर दूसरी गेंद पर उन्होंने कोई भी रन नहीं दिया इसके बाद तीसरी गेंद पर अरशदीप ने तिलक वर्मा को क्लीन बोल्ड किया देखते ही देखते गेंद मिडल स्टंप को आगे तोड कर निकल गई और फिर चौती गेंद पर भी कुछ ऐसा ही मनजर देखने को मिला दोबारा अर्शदीप ने स्टंप पर अटैक करते हुए निहाल वडेरा को क्लीन बोल्ड किया और उस दुरांद तो स्टंप तूट कर काफी दूर जाकर भी गिरी टी अब आपको बता देख कि जिन विक्टो पर जिन स्टंप्स पर अर्शदीप ने अपनी गेंद बाजी से हमला किया रिपोर्ट्स के मुदाब उन एलेडी स्टंप्स और जिन बेल्ट्स की एक सेट की कीमत करीब 40,000 डॉलर यानी करीब 30,000,000 रुपे है और अर्शदीप ने तो खेर ऐसा कारनामा एक बार नहीं बलकि दो बार किया जिससे जाहिर है कि बोलने की जरूरत बिलकुल भी नहीं है आप अंदासा लगा सकते हैं कि कितने लाखों का नुकसान इस मैच में खिलाडी की बज़र से हो गया खैर शनिवार को पंजाब किंग्स और मुंबई इडियंस के बीच से ये म IPL अभी जारी है लेटेस्ट अबडेट्स पाने के लिए मज़ितार लाइफ सेशन्स देखने के लिए इन्फोर्मेटिव वीडियो और शॉर्ट्स वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल के साथ आज ही जोड़ जाएए फिलाल के लिए दीजे इजासत मिलते हम आप the next video